अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं awt यानी अब्बास वानी टेक चैनल। इस चैनल पर हम अक्सर बेशतर आपके लिए वो टिप्स लाते हैं जो आप अपने घर में इस्तेमाल कर सकते हो घर बैठे बैठे, यानी खास करके इलेक्ट्रॉनिक्स से जुड़े हुए जितने भी इंफॉर्मेशन है वो हम आप तक शेयर कर रहे हैं। आज हमारे पास दो डिवाइस है, एक तो adopter है और दूसरा जो है charger है। ये आपको भले ही दिखने में सेम लग रहा होगा लेकिन इसकी जो खूबी है वो अलग-अलग है। आज हम आपको बताएंगे कि difference between charger and adapter, भले ही दिखने में एक ही है। ये देख लीजिए आप, दोनों को आप अगर आप नज़र से देखोगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा। आज हम आपको आराम से समझाएंगे, एक छोटा सा वीडियो है, इसके बारे में बताएंगे कि एक जो डिवाइस होता है या एक जो उसको चार्ज की ज़रूरत, चार्जिंग की ज़रूरत हो, होती है या इसको वोल्टेज की ज़रूरत होती है। आज हम आपको बताएंगे एक charger और adopter में डिफरेंस क्या है। सबसे पहले हम इन दोनों को अनबॉक्सिंग करेंगे आपके सामने और उसके बाद ही समझाएंगे आपको वोल्टेज और चार्जिंग में क्या फ़र्क है, आपको कौन सी चीज़ कब लानी है और किसके लिए लानी है। जब भी आप मार्केट में जाती हो तो आपको adopter लाना, लाने की ज़रूरत पड़ती है तो आप charger लेकर आती हो, और अगर charger की ज़रूरत पड़ती है तो आप जाकर adopter लेकर आती हो। वहाँ से गड़बड़ शुरू होता है। इससे पहले कि आप मार्केट जाओ कि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, नॉलेज होनी चाहिए कि एक adopter और एक charger में क्या डिफरेंस है। इन शॉर्ट वीडियो में अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ और प्लीज़ इस हमारे awt यानी अब्बास वानी टेक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। अगर हो सके तो शेयर भी कर लीजिए अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड्स के साथ, ताकि हमारी जो छोटी सी इन्फॉर्मेशन है वो आप तक पहुंच जाए। और कमेंट में भी लिखना अगर किसी चीज़ के बारे में कुछ भी इन्फॉर्मेशन ज़रूरत हो तो हम बताएंगे। जहां तक कि हमारे पास इन्फॉर्मेशन है वो हम आपको बताएंगे, नहीं होगी इन्फॉर्मेशन तो पूरी प्रिपरेशन के साथ आ जाएंगे तो आप तक वो इन्फॉर्मेशन ज़रूर शेयर करेंगे। लेकिन आज हम अब चलो हम चलेंगे आज टॉपिक की ओर। ये हमारे पास दो एक डिवाइसेस है, आप देख लीजिए। इसको लिखा है यहाँ पर power adapter, power adapter, और इसमें क्या लिखा है, इसमें लिखा है लालटेन charger. ये देख लीजिए आप, पहले आप यहाँ से ही डिफरेंस देख लीजिए, ये charger है या adopter है। अगर यहाँ से देखेंगे तो आपको सेम नज़र आएगा, ये देख लीजिए, लेकिन है नहीं, ये एक्चुअली सेम तो है ही नहीं। तो यहाँ देख लीजिए इसमें adopter को क्या क्या, पहले हम यहाँ से समझाएंगे आपको एक adopter की ज़रूरत कब कब होती है और क्या होती है। एक adopter जो होता है वो एक adopter की ज़रूरत कब पड़ती है। देखो यहाँ अगर आप फुल डिटेल्स में इसमें लिखा है, आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हो, देख भी सकते हो, दोबारा भी देख सकते हो, सम, समझ में नहीं आया। एक power adapter की ज़रूरत कहाँ पर पड़ती है, adopter फॉर, देखो एक तो सीसीटीवी कैमरा होता है, दूसरा होता है डीपी मशीन्स के लिए है, कॉर्डलेस फोन्स होते हैं, वीडियो गेम्स जो वगैरह होता है, डीवीडी प्लेयर हो, वीसीडी प्लेयर हो, जो भी पहले आते थे, या पोर्टेबल टीवी हो जिसको आप कहते हैं स्मार्ट टीवी, डब्ल्यूएलएल फ़ोन्स जो होते थे, सेट टॉप बॉक्स होता है, चाहे केबल का हो, डीटीएच का, डिश टीवी का, और एलईडी स्ट्रिप जो हो, एलईडी टीवी हो, डिजिटल कैमरा हो, प्रिंटर्स हो, एडाप्टर्स हो, लैपटॉप्स हो, स्कैनर हो, मोडियम्स हो या वीडियो कैमरा वगैरह के लिए, इन सबको क्या ज़रूरत पड़ती है? चार्जिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है, उनको वोल्टेज चाहिए। इसको स्पेशली डिज़ाइन किया गया है, एक adopter को इसलिए डिज़ाइन किया जाता है ताकि ये वोल्टेज मेंटेनेंस रख सके इन सारे डिवाइसेस के लिए, यानी इसको इसीलिए डिज़ाइन किया गया है आपकी जो डिवाइस है उन तक कंप्लीट वोल्टेज पहुंच जाए। हाँ, ये अलग बात है, आपको adopter 12 वोल्ट की ज़रूरत 12 वोल्ट की ज़रूरत है, 6 वोल्ट की या 5.5 की ज़रूरत है या 4.2 की ज़रूरत है। इट डिपेंड्स अपॉन टू, यानी ये डिपेंड करता है आपके जो इलेक्ट्रॉनिकल डिवाइस है, इलेक्ट्रिकल डिवाइस है, उनको किस हद तक की ज़रूरत है। तो इसलिए इन चीज़ों को adopter को ज़रूरत पड़ती है वहाँ। आप समझ आई? यानी इसको डिज़ाइन किया गया है वोल्टेज मेंटेनेंस के लिए, खाली वोल्टेज मेंटेनेंस, न कि चार्जिंग के लिए। ये adopter की बात रही। अगर दूसरे टॉपिक की ओर आ जाएंगे, दिखने में आप इसको अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे आपको। देखो ये है इसकी बनावट, लुक। मैंने पहले ही कहा आपसे, अगर आप देखोगे तो दिखने में ये भले ही दोनों आपको सेम नज़र आएगा। ये है इसकी वोल्टेज वगैरह 7.5। देखो इसकी वोल्टेज जो, ये जो वोल्ट है 7.5 वोल्ट और एक एम्पायर तक करंट निकाल सकता है ये। ये रही बात adopter की। अब हम जाएंगे दूसरे टॉपिक की ओर, इसको यहाँ साइड में रखेंगे। ये रही बात adopter की। अब हम इसको देखेंगे, ये लालटेन जो है, लैंटर्न जिसको कहते हैं चार्जिंग सिस्टम, इसके बारे में हम बताएंगे। ये चार्जिंग सिस्टम इसको इसलिए स्पेशली डिज़ाइन किया गया है ताकि ये चार्जिंग के लिए, इसको चार्जिंग के लिए सिर्फ डिज़ाइन किया गया है। इन सिंपल चार्जिंग मतलब आपको सुपर कैपेसिटर्स होते हैं या आपको बैटरी चार्ज करनी होती है, कोई भी चीज़ अगर आपको चार्ज करना है तो इसके लिए आपको charger की ज़रूरत पड़ेगी। अब इसकी खुसूसियत क्या है, इसको भी हम अनबॉक्स करके दिखाएंगे आपको। देख लीजिए, ये रहा charger, ये charger है। यहाँ पर इस पर लेबल पे नहीं लिखा है तो इधर लिखा है होगा इस पर। देखो charger इसमें क्या लिखा है, इसमें इनपुट वन वन ज़ीरो टेन यानी 110 वोल्ट से लेकर 240 वोल्ट तक की कैपेसिटी है इसमें। और आउटपुट क्या निकाल, इस यहाँ देख लीजिए आप, 7.2 वोल्ट ये है और एक एम्पायर करंट ये भी निकाल सकता है। लेकिन इसको स्टोर करने की, ये जो charger है और ये जो adopter है, देखो दिखने में आपको सेम नज़र आ रहा होगा, लेकिन एक्चुअली इसकी फंक्शन जो है अलग अलग है। इसको adopter को डिज़ाइन किया गया है इसलिए ताकि वोल्टेज मेंटेनेंस रखे डिवाइस के लिए, और charger को इसलिए डिज़ाइन किया गया है ताकि ये चार्जिंग के लिए इसको डिज़ाइन किया गया है, चार्जिंग के लिए, सिर्फ चार्जिंग, चाहे आपके कैपेसिटर्स हो या बैटरी हो, उनको चार्ज करने के लिए आपको यही ज़रूरत है। अगर किसी भी चीज़ को आपको charger चार्जिंग कर, यानी चार्जिंग के लिए इस्तेमाल में आप घर में लाते हो, बैटरी हो या कोई और चीज़, तो इसके लिए आपको charger की ज़रूरत है। तो अगर आपको ये डिवाइसेस जितने भी एलईडी वगैरह इनको वोल्टेज मेंटेनेंस करने के लिए, तो उसके लिए आपको adopter की ज़रूरत पड़ेगी। बाकी अगर आपको वीडियो हमारा पसंद आया होगा तो प्लीज़ प्लीज़ इस, मैं फिर से कह रहा हूँ, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि जितने भी हमारे इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ है वो आप तक तुरंत पहुंच जाए। बाकी रहे खुदा के हवाले तब तक जब तक कि हमारा अगला वीडियो ना आए। खुदा हाफिज़, अल्लाह निगहबान।